जीवन की सारी समस्याइं दूर हो चुकी, मन शान्त हो चुका है, एक और लंबी कहरी स्वास को रहे और छोड़ दे और छेहे पे हल्की सी मुस्कान बिखे रहे, दोनों हाथों को धर्शन करें और ऐसा महसूस करें पूरा शरीर मुस्कुरा रहा है, मन भी मुस्कुरा रहा है, आपका जीवन पूरी तरह से घुर्जा से भर पूर हो चुका है, शक्ती प्राप्त हो चुकी है गुरु पुर्णिमा की सौशर पर, गुरु का साथ, महादेव की उर्जाप के शरीर के अंदर प्राप्ट हो चुकी है शरीर के अंदर गुरु तक्त्व शिव तक्त्वा को महसूस करते हुए अथेलियों से अपने आँखों पे चेहरे पे शरीर के जिस जिस पार्ट्स में आपको लग रहा हो वहाँ पे सुर्चा को प्राप्त करें लंबी के हैं स्वास ले और देरे देरे स्वास छोड़ते अपनी आँखें जब भी चाहें देरे देरे कोल सकते And you can clap for yourself कैसा रहा? Good, good Everyone कुछ बोलना है किसी को? आज गुरुपुर्णिमा की सौसर पे गुरु का शाथ और महादेर की बक्ती दोनों आपके साथ मिल देगे Anybody wants to share something? गुरुपुर्णिमा कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा सर बहुत अच्छा काशी पहली बार गया है सर बहुत अच्छा सर बस आपके साथ जोड़े रहे आपका इस गुरु का हमारे उपर आशिवाद रहे बस और कुछ नहीं चाहिए सर बस महादेव की आशिरवाद गुरु का आशिवाद सभी का आपके बलिवार पे सब के साथ है जीवत में अपने करमाउस को करते वे हमें आगे बढ़ते जाते हैं सब्सक्राइब आपके लिए आपके लिए मुझे वो सब मेरे दिल में है आपके लिए और इक बात आपको गुड्निस देना था सर मेरा थारट का प्रब्लम बहुत कम हो गया है सर बहुत क्या बहुत अपको गुड्निस देने वाली थी लेगिन सब रहेंगे तो अच्छा रहे गा उनको भी अच्छा लेगी गया मतलब एक अनरजी मिलेगा सुनने के बाद मेरा थारट का प्रबल्म बहुत सॉल्ट होगया सर बहुत-बहुत बहुत बहुत पड़िए बहुत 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 तेंशन नहीं आता, अबकुत विचार आते नहीं, और विचार आते भी है, तो अपने आप बोलते हैं, आपने आप चले जाते हैं, ऐसा लगता है, अपने आप बहुत बड़ी बात बता है अबने, कि आज के इस गुरुपुर्णिमा के असर पर कि थारण की प्रावब्म आपके सॉल्ग होगी, यह जीवन हो कि अपना आसान हो जाता है, जब हम उसको जो सिचुईशन उसको एकसे पर कर, आपके बाते हैं, तो कि में आपने आपने आपक अपने आपने जीवन में महसूस किया, तो और कोई चीज की ज़रूती नहीं पड़ती, शक्ति वैसे ही मिलते जाती है आपको, लाइफ में. बोहत बड़ी है, बोहत बड़ी है, बहुत-बड़ी है. मीना जी, कैसे हुआ? ओम नमस्षिवा है. अब अनम्ज़ किजिए, आपका आवास सुनाई हैं भी दे रहा है. जी. जी, बुलियो मीना ठकल जी. जी ओम नमत्य आए गुरुजी आपके चरण वर आपको कोटी कोटी नमन्त मेरे को भी बहुत ही फरक हुआ है सारी डिक तो बहुत ही फरक हुआ है मेरा लिगामेंटेर था वो सरजरी बोली थी लेकिन मैंने इसी से क्याने मुलादार चक्र को हील करके वो एकदम अच्छा कर मैंने तो आपको को ठीक कोटी नमन्त माहदेव का आशिरवाद गुरुजी कह आशिरवादा आप सभी पर बना रहे बहुत है बड़ी बात पते हैं कि लिगेमेंट की जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो गए उसकी भी गोलियां बंद हो गई जी बिलकुल बंद सरजरी बोली थी वो तो बोला के नहीं करनी पड़ेगी लेकिन गोलियां भी आज 17 दिन से बंद करवा दिये बिलकुल ठीक हो गया है मैं रोज म दोविस दिन हो गया इंसलीन भी बंद हो कम होते होते चार मैने में रहता है इतना ही रहता है यह बात है यह एक शक्ती है जो हमारे आपके शरीर के अंदर बंगवान ने इश्वर में जिसे आप माते हो इतनी सारी एनर्जी उर्जा भरके रखी है कि बस उसे सिर्म कनेक्ट होने के जुरूरत है जैसे सब कितना असान हो जारा है प्लिए अब बहुत बढ़ी नमस्वर माहादय की कृपा बनी रहे गुरुतिका आश्रावाद आपके वॉपर आपके पुरी परिवार के उपर हमेशा बना रहे है क्या वाद है बहुत अच्छी न्यूस बताई है anybody else want to share something आस तो बहुत अच्छी बार बाते सामने आ रही है it's very good की सब जल इस एनरजी के साथ आगे बढ़ते रहे Vandana ji you want to say something no namaskar to you sir namaskar रोम नमस्षिवाई fine fine health is fine doing regularly chakra meditation so lot of improvement in overall health very good बास करते रहुँ आप जोइन आप जोइन आप सार्थ but I have some commitment if that doesn't come then I will be there no just surrender whatever thing is just surrender you'll be at your place तो पॉलम से इसको समरपट कर दो तो प्रकर भी देख लेगे I said great problem my son is going out of India so if that clashes with that time then I won't be able to come okay okay see problem is there life is there so up and downs going to come yes what do you think is that how you are going to face that situation for that you need that spiritual energy, spiritual power to face it I mean you know monson is going on बारिश आरही है तो बारिश आप घर से बाहर जा रहे हो take me that umbrella raincoat inside your body you having the same thing to face that problem you having that umbrella you having that raincoat just need to on it that's the thing you can मेरा मन तो बाहत ही है आने का so I think God will give me that this opportunity definitely definitely very good very good thank you sir lots of blessings lots of blessings to everyone actually you want to say something कुछ पुछने आपको I hope कि मैंने आंसर दे दी आपका अभी बात करते हुए yes शेकर अल बात करते हुए how is your हुआ ना शिस्टर सब ठीक है अभी सब ठीक है तो ये बात है साथ कि कुछ भी प्रॉब्लम्स होगे लाइफ में उसके साथ आगे बढ़ते जाना है so don't worry whatever situation is there बस महादेव के चर्णों में समारपण करिके मुखत हो जाओ and just go ahead everything will be good sometime you know after learning the syllabus you have to prepare for the exam so this is the exam time for you and hopefully you will want to do the best just carry on करते रो everything will be at right place okay so don't worry sab पढिया होगा good okay anybody want to ask Alshina ji what do you want to ask me Monday fast like yes could you share what how what do you fast what is your day like see it's not like spiritual but it's also good for you know I just take the fruits on this Monday and more of liquid and awesome and you just chant this mantra Mahabhichan Jaya Madhu आप जब फास्टी करके ये चांटिक करते हो Mahabhichan Jaya Madhu Om Thrempadam Yaja Mahe Sugandhi Pushtri Vardhanam Uruva Rukmi Umbandana Vrithyur Mokshya Yamabhita you know you get lots of vibrations in your body body बहुत अरजा से बर्पूर होता है और छोटा से हवाद भी कर सकते हो as we are doing from Art of Link Sandhya Madhu so it's a very good बहुत अच्छा प्रोसे है to detoxify the body physically and emotionally so it's very good and I would like to invite you come and join this Sardha Ayurveda already Madhu Naji was there and you can just get the experience what we have नही बहुत जास्ट जास्ट जाक्या है it was such a beautiful experience anytime I am ready to go to that place and this time what you have told about the aura cleaning I am just waiting for that to see that see when we will have that rainfall the drop of water then through that we will have some meditation which will live day which is not possible in the closed area so I am also excited to feel that energy in everything yes so I am inviting everyone you are always there it will be very good when Nitinji was calling me I told him I can't guarantee anything I will once it gets fixed my things I will let you know so keep one place for me I told him yes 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 I am also going to try Satishji this time I know I missed it last time but this time I am definitely going to you know yeah it is in month of August at the 19th 20th 21st Saturday, Sunday, Monday as you know the sound will be there and it is a good time good place with nature and the five elements Japsharita passed I suggest it to everyone that they should not miss the opportunity right going to Sark one of the best places I can say for the meditation what they have having everything massages and all so hopefully and even I am having now online workshop from 27th of July 27th to 31st if anybody wanted to join join us if you want to refer your friends so you can refer okay so morning or evening mostly in the evening okay so just keep practicing and lots of blessings to everyone and once again wishing all a very happy Guru Purnima Guru Dev Jai Mahathal Jai Veli Jai see you soon thank you so much thank you so much thank you thank you thank you so much